मुख्यमंत्री अशोग घहलोद जोदपूर पाली दोरे पर हैं जी आपको बतादे कि सचन पालेट और अविनाश पांधे भी उनके साथ है पाली में चुनावी सभा को संबोधित करने वाले हैं जाबा गाउं में कारेक्रम में उसके बाद शामिल होंगे बाप में कॉंग्रेस प्तियाशी के समर्थन में इसके बाद जनसभा करने वाले हैं बाप में उसके बाद की मुख्यमंदरी अशोग घहलोद के साथ डिप्टी सीम सचन पालेट और अविनाश पांडे भी मौझूद हैं मिशन मारवाड पर सीम घहलोट अब कॉंग्रेस सरकार पूरी तरह से मिशन 25 में जुट गई है और इसी के चलते सीम घहलोट सचन पालेट और अविनाश पांडे जनसभाओं को लगातार कर रहे हैं आपको बता दे मुख्यमंत्री अशोग घहलोट का पाली जोदपूर दौरा सचन पालेट और अविनाश पांडे भी इनके साथ हैं जावा गाओं में कुछ कारिक्रम इसके बाद एक कारिक्रम में शिरकत करने वाले हैं और इसके बाद जावा से साड़े तीन बजे रवाना होकर चार बजे बाप गाओं पहुँचेंगे सीम घहलोट बाप में कॉंग्रिस पत्याशी के समर्थन में जनसभा करने वाले है आपको बता दे मिशन मारवार पर सीम गहलोत और इसके चलते ही पाली जोदपुर दौरा है सीम गहलोत का इसके बाद जाबा गाउं में एक जनसभा को संबोधित करने वाले है उसके बाद जाबा से साड़े तीन बजे दूसरी जनसभा को संबोधित करने जाएंगे और इसी खबर पर और दिक जानकारी के लिए एवन सामा जाता जीतेंद्र फोन लाइन पर मौजूद है हमार साथ जी जीतेंद्र बताएं क्या मुखे मंत्री अशोग घैलोट की जनसभा शुरू हो चुकी है जीतेंद्र ये बताएं कि जोद्पूर पाली दौरा है सेम घैलोट को और पहली बार वेबफ घैलोट जो है वो चुनाओ लड़ रहे है अवाज कम आ रही है आप मुझे सुन पार है जीतेंद्र क्या आप मुझे सुन पार है आप ये बताएं कि पहली बार वेबफ घैलोट जो है वो चुनावी सा लोग सब चुनाओ लड़ रहे हैं तो इसको लेकर क्या कुछ मुद्दे रहेंगे चलि एक बार आपको फिर से बता दें मिशन मारवाड पर हैं सीम घैलोट और अभी सचन पालेट संबोधित कर चुके हैं और सीम घैलोट पाली में जनसभा को संबोधित कर रहे हैं मिशन मारवाड पर सीम घैलोट आपको बता दें कि अब मिशन 25 की पूरी दरे से कॉंग्रिस ने तयारी शुरू कर दी है और इसी के चलते जनसभाओं का दौर भी लगातार जारी है अभी सचन पालेट पाली में जनसभा को संबोधित कर चुके हैं अभी